अभी जो हमारी बात मानेगा, जो हमारी सुनेगा, हम उनकी सुनेंगे। दुनिया जानती है कि एक बिहारी सौ पे भारी। आज सबको पता है कि mukesh sahani खेल बना सकते हैं और बिगाड़ सकते हैं, और हमने समय समय पे हमने ये अपनी ताकत का एहसास कराया।
बिहार की एक ऐसी पार्टी जो ना बिहार में उनका कोई विधायक है और ना ही कोई सांसद है, फिर भी लोकसभा चुनाव हो या विधानसभा चुनाव हो, किसी भी पार्टी को हराने की क्षमता रखती है वो पार्टी, जिनका नाम है vip party. बिहार के पूर्व मंत्री mukesh sahani को दिल्ली बुलाया, BJP ने दिल्ली बुलाई। आखिर दिल्ली कब बुलाई? जैसे विपक्षी एकता दल की बैठक समाप्त हुई उसके बाद तुरंत BJP में खलबली मच गई और mukesh sahani को दिल्ली बुलाया गया। दिल्ली जाने के बाद क्या बात बनी, क्या सीटों को लेकर जो मांग थी mukesh sahani की, क्या वो तालमेल बनी है, क्या सीटों को लेकर मांग जो किए थे mukesh sahani वो BJP मान ली है, क्या यूपी में गठबंधन करने की बात जो कही थी क्या उन्होंने भी वो भी BJP मान ली है, या झारखंड में भी गठबंधन करने की जो mukesh sahani बात कर रहे थे वो भी BJP मान ली, क्या इन शर्तों को BJP मान ली है, क्या बात बन गई है? ये तो जुलाई के एंड में पता चलेगा जब mukesh sahani ये ऐलान करेंगे कि हम किसके साथ गठबंधन कर रहे हैं। देखिए, एनडीए में ये साफ नजर आ रहा है, जीतन राम मांझी एनडीए में शामिल हो गए हैं, चिराग पासवान भी लमसम शामिल होते नजर दिख रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा भी एनडीए के साथ जाएंगे। बात रही mukesh sahani की, तो mukesh sahani का अभी ये फाइनल नहीं हो पाया है कि क्या महागठबंधन में जाएंगे या एनडीए में शामिल होंगे, क्योंकि जब से विपक्षी एकता दल की बैठक हुई है तब से ये कयास लगाया जा रहा है कि mukesh sahani महागठबंधन के साथ जा सकते हैं। अब महागठबंधन के साथ अगर सहनी जाते हैं तो क्या सीटों को लेकर उनकी मांगे को मानेगी महागठबंधन? ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं BOLE BHARAT और मैं हूं कुमार मनीष। विपक्षी एकता दल बैठक जैसे समाप्त हुई, mukesh sahani को दिल्ली बुला ली BJP ने और उसके बाद उनके शर्तों को क्या BJP मानी है या नहीं मानी है, ये जुलाई के लास्ट एंड में पता चलेगा जब ये mukesh sahani ऐलान करेंगे कि हम गठबंधन किसके साथ कर रहे हैं। राम के नगरी अयोध्या में कार्यकर्ता सम्मेलन होने जा रहा है vip party का और उसमें mukesh sahani भी शामिल रहेंगे। vip party के राष्ट्रीय प्रवक्ता देवज्योति ने यह बताया कि 2 जुलाई को अयोध्या राम के नगरी में vip party का कार्यकर्ता बैठक है। अब बैठक के बाद क्या वहां से भी कुछ रिजल्ट सामने आएगा, ये देखने वाली बात होगी। कुछ सवाल मैं आप पे छोड़ जाता हूं, क्या mukesh sahani को एनडीए के साथ जाना चाहिए या महागठबंधन के साथ जाना चाहिए? क्या आपको लगता है?
क्योंकि देखिए दोनों तरफ से धोखा मिला है। महागठबंधन के साथ जब जुड़े थे उस समय भी धोखा मिला और एनडीए के साथ थे तब भी धोखा मिला। तो अभी लास्ट विकल्प क्या है? अगर mukesh sahani की हम बात करें तो तीसरा कोई विकल्प नहीं है। जुलाई के लास्ट में mukesh sahani ऐलान करने वाले हैं कि हम किसके साथ फाइनली गठबंधन करेंगे। देवज्योति ने यह बता दिया है कि 25 तारीख को हम लोग ऐलान कर देंगे कि हमारी गठबंधन किसके साथ होगी और कितने सीटों पर बात बनी है और कहां-कहां हम गठबंधन कर रहे हैं। क्या झारखंड में भी हमारी गठबंधन होगी या यूपी में भी हमारी गठबंधन होगी कि सिर्फ बिहार में ही गठबंधन रहेगी। फिलहाल विपक्षी एकता दल बैठक को लेकर एनडीए में भी खलबली मच गई है, BJP एक्टिव हो गई है और सीटों को लेकर जो कोर कमेटी जो बैठक हुई थी उसमें जो BJP ने ऐलान किया है कि हम 30 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, लोकसभा चुनाव 2024 का है, क्या 10 सीटों में मना पाएगी चिराग पासवान को, mukesh sahani को, जीतन राम मांझी को, उपेंद्र कुशवाहा को और पशुपतिनाथ पारस को? कैसे सीटों की बंटवारा करेगी 10 सीटों में BJP? अगर जीत-, जीतन राम मांझी को एक सीट देती है, अगर उपेंद्र कुशवाहा को एक सीट देती है, अगर पशुपतिनाथ पारस को एक सीट देती है तो बचते हैं 7 सीट। तो क्या 3 सीटों पर mukesh sahani मानेंगे, क्या 4 सीटों पर चिराग पासवान मानेंगे? ये देखना बहुत दिलचस्प होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही, दीजिए हमें इजाजत, धन्यवाद।